क्लास, अभी तक हमने जो सीखा है हम उसको समराइज कर लेते हैं। हमने सीखा था कि मिलियन स्पीशीज ऑफ एनिमल्स अभी तक डिस्क्राइब्ड हुए हैं। फिर हमने सीखा था कि एनिमल्स को स्टडी करने के लिए हमें उन्हें क्लासिफाई करना भी ज़रूरी था। फिर हमने सीखा था कि क्लासिफिकेशन एक ऐसा मेथड है जिसमें हम ऑर्गेनिज्म को आइडेंटिफाई करते हैं, उसको नाम देते हैं और ग्रुप करते हैं ऑर्गेनिजम्स को सिमिलैरिटीज़ और डिसिमिलैरिटीज़ के बेसिस पे। क्लासिफिकेशन से ऑर्गेनिज्म की स्टडी बहुत ही ईजी और कन्वीनियंट हो जाती है। क्लासिफिकेशन में साइंटिस्ट को ऑर्गेनिजम्स के की कैरेक्टरिस्टिक्स आइडेंटिफाई करने होते हैं और क्लासिफिकेशन से हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं रिलेशनशिप बिटवीन ऑर्गेनिजम्स। क्लास, यहाँ पे हम वीडियो को थोड़ी देर पॉज करेंगे ताकि आप इन सारे पॉइंट्स को नोट डाउन कर लें।